हेलो स्टूडेंट, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल cgpsc e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं 15 से 31 अगस्त 2024 तक के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। आज का वीडियो लेक्चर्स थोड़ा सा आपको डिफरेंट शो हो रहा होगा, क्योंकि मैं डिजिटल बोर्ड के सामने खड़े होकर के आपको करंट अफेयर नहीं पढ़ा रहा हूं। उसका एक कारण है, जिस रूम में मेरा डिजिटल बोर्ड लगा हुआ है वहां पर मेंटेनेंस का काम चल रहा है, जिस कारण से डिजिटल बोर्ड के सामने खड़े होकर के वीडियो रिकॉर्ड कर पाना पॉसिबल नहीं है। आज का हमारा नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर का वीडियो लेक्चर और छत्तीसगढ़ करंट अफेयर, आज नेशनल इंटरनेशनल का आया है, जल्द ही छत्तीसगढ़ करंट अफेयर का वीडियो लेक्चर्स भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ये दोनों वीडियो लेक्चर्स कुछ इसी प्रकार से ही आएंगे। मैं अपने सिस्टम पर, अपने पीसी पर, कंप्यूटर में बैठ करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग के थ्रू आप लोगों का ये वीडियो लेक्चर बना रहा हूं। तो ये दो वीडियो लेक्चर्स, एक ये नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर और इसके बाद का छत्तीसगढ़ करंट अफेयर का वीडियो लेक्चर्स आपको कुछ इसी प्रकार से ही प्रोवाइड होगा, जिसमें मैं आप लोगों के सामने अपेयर नहीं हो पाऊंगा। जैसे ही मेंटेनेंस का काम पूरा हो जाएगा तो नॉर्मल जो वीडियोस आते थे डिजिटल बोर्ड में, वैसे ही वीडियो आप लोगों के लिए आएंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, आज के इस वीडियो लेक्चर का वस्तुनिष्ठ प्रश्न का प्रैक्टिस सेट अभी Mobile App पे अपलोड नहीं हो पाया है। अगले एक दो दिनों में प्रैक्टिस सेट भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। इसकी जानकारी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल पर जाकर सर्च कीजिएगा cgpsc e-pathshala करके, लगभग नब्बे हजार मेंबर्स उसमें जुड़े हुए हैं, जाकर के उसमें ज्वाइन हो जाइए। वहां पर मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जहां पर जाकर के आप नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर के 15 से 31 अगस्त तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के को प्रैक्टिस कर सकते हैं वहां पर। ठीक है, चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला टॉपिक है हमारा भारत के कैबिनेट सचिव। वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव है टीवी सोमनाथन जी। टीवी सोमनाथन जी को भारत का 33वां कैबिनेट सचिव नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखना है आपको। प्रश्न पूछा जाएगा कि भारत के वर्तमान में कैबिनेट सचिव कौन है, तो वो है आपके टीवी सोमनाथन जी। ये है आपके टीवी सोमनाथन। ठीक है, इनका क्रमांक भी याद रखना है कि ये भारत में 33वें नंबर के कैबिनेट सचिव है। इनकी नियुक्ति कैबिनेट की नियुक्ति समिति के द्वारा की गई है और इन्होंने अपना पदभार 30 अगस्त 2024 को ग्रहण किया। टीवी सोमनाथन जी राजीव गौबा जी के स्थान पर नए कैबिनेट सचिव बने हैं, यानी कि टीवी सोमनाथन जी से पहले भारत के कैबिनेट सचिव थे आपके राजीव गौबा। राजीव गौबा जी का नाम भी आपको याद होना चाहिए, क्योंकि इनके नाम पर एक रिकॉर्ड है, भारत के सबसे लंबे समय तक सेवारत रहने वाले कैबिनेट सचिव का। ठीक है, तो आपके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है। भारत के वर्तमान में कैबिनेट सचिव कौन है? टीवी सोमनाथन जी। कौन से क्रमांक के है? 33वें नंबर के।
और राजीव गौबा जी जो कि भारत के सबसे लंबे समय तक सेवारत कैबिनेट सचिव है। अगर कैबिनेट सचिव के बारे में हम कुछ प्रमुख तथ्यों की बात करें तो कैबिनेट सचिव कैबिनेट सचिवालय का प्रमुख होता है, ठीक है, बेसिक जानकारी है, जो कि प्रधानमंत्री के अधीन आता है। कैबिनेट सचिव भारत में नौकरशाही व्यवस्था का प्रमुख होता है और साथ ही साथ कैबिनेट सेवा बोर्ड का यह पदेन अध्यक्ष होता है। कैबिनेट सचिवालय जिसका कार्य भारत सरकार का प्रमुख, देखिए ये जो कैबिनेट सचिवालय है यह भारत सरकार का प्रमुख प्रशासनिक निकाय है जो कि मंत्रालयों, विभागों में निर्बाध कार्य संचालन के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कैबिनेट सचिवालय भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों की गतिविधियों का समन्वयन करता है, ठीक है। तो ये है भारत के कैबिनेट सचिव टीवी सोमनाथन जी। नेक्स्ट देखिए, भारत का चौबीसवां नवरत्न कंपनी, ये आपका इंडियन जीएस का पोर्शन है। इंडियन इकोनॉमिक्स में आपको पढ़ना होता है कि नवरत्न कंपनी क्या होती है, महारत्न कंपनी क्या होती है, मिनी रत्न कंपनी क्या होती है, इनका पैमाना क्या होता है, ठीक है। हाल ही में भारत का चौबीसवां नवरत्न कंपनी बना है आपका NHPC, national hydro electric power corporation. Hindi में अगर इसके नाम की बात करें तो राष्ट्रीय जल विद्युत निगम लिमिटेड एनएचपीसी को भारत सरकार द्वारा नवरत्न कंपनी का प्रतिष्ठित दर्जा प्रदान किया गया है। यह भारत सरकार का चौबीसवां नवरत्न केंद्रीय सरकारी सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम है। तो नंबर भी याद रखिएगा कि चौबीसवां नंबर का नवरत्न कंपनी कौन सा है, तो वो है आपका एनएचपीसी, ठीक। यहाँ पर अगर हम ध्यान, यहाँ पर अगर आप ध्यान देंगे तो अगस्त 2024 तक की स्थिति में भारत में नवरत्न कंपनी की संख्या कितनी है, 24। देखिए यहाँ 23 इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि 24वें नंबर का है आपका एनपी, एनएचपीसी यानी कि national hydro electric power corporation. और इससे पहले जो 23 आपके नवरत्न कंपनी है इनके नाम को भी आप एक बार यहां पर रीड कर सकते हैं, ठीक है। एक बार रीड कर लीजिएगा कौन कौन से आपके 23 नवरत्न कंपनी है और 24वां बना हुआ है आपका एनएचपीसी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अवनी लेखरा। अवनी लेखरा ये हाल ही में चर्चा में रही, पेरिस ओलंपिक गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। पेरिस ओलंपिक गेम्स की अगर हम बात करें तो देखिए इससे पहले आयोजित हुआ आपका ग्रीष्मकालीन ओलंपिक गेम्स जिसका समापन हो चुका है, हमने उसका भी करंट अफेयर में कवर किया है। अभी पेरिस में चल रहा है आपका पैरालंपिक गेम्स यानी कि हैंडीकैप्ड, हैंडीकैप्ड एथलीटों के लिए, हैंडीकैप्ड खिलाड़ियों के लिए, दिव्यांग खिलाड़ियों का ओलंपिक गेम्स, ये भी आपका पेरिस में हो रहा है। ये सत्रहवें नंबर का, यहां पर ध्यान दीजिएगा सबसे नीचे, यह सत्रहवें नंबर का ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक जो कि 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 तक ये जो है पेरिस, पेरिस फ्रांस में इसका आयोजन होगा।
इस पेरिस पैरालंपिक गेम्स में अवनी लेखरा जी ने गोल्ड मेडल जीता, किसमें? 10 metre air air rifle shooting की एस एच वन कैटेगरी में, जिसमें उनका स्कोर रहा 249.7। ठीक है, देखिए प्रश्न पूछा जाएगा कि अवनी लेखरा जी का संबंध किससे है, तो निशानेबाजी। ठीक है, निशानेबाजी या इंग्लिश में देगा शूटिंग। ठीक है, ये देखिए आपका शूटिंग देगा या शूटिंग के स्थान पर आपको लिखा हुआ आएगा निशानेबाजी। ठीक, देखिए इसमें लिखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, निशानेबाजी जो बोल रहा हूं उसको सुन लीजिए। ठीक, इसी आपका जो जो जिस 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग प्रतिस्पर्धा में जिसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, इसी में ब्रॉन्ज मेडल जीता मोना अग्रवाल ने। ठीक है, मोना अग्रवाल ने ब्रॉन्ज मेडल, गोल्ड मेडल किसने जीता? अवनी लेखरा जी ने। ब्रॉन्ज मेडल जीता मोना अग्रवाल ने। ठीक है, इनका स्कोर आपका 228.7 रहा। ये जो कैटेगरी की बात हो रही है S H one, S H one category shooting, S shooting में एस एच वन कैटेगरी में वो शूटर शामिल होते हैं जिनके हाथ, शरीर के निचले हिस्से या पैर प्रभावित होते हैं या जिनके कोई अंग नहीं है, वो इस कैटेगरी में शामिल होते हैं। अवनी लेखरा जी ने गोल्ड मेडल जीतने के साथ साथ पैरालंपिक रिकॉर्ड भी बनाया। ठीक है, 249.7 के स्कोर के साथ इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, जो कि पैरालंपिक गेम्स का एक रिकॉर्ड भी बन चुका है। अगर हम अवनी लेखरा जी की उपलब्धियों की बात करें तो लगातार दो गोल्ड मेडल, दो स्वर्ण पदक जीतने वाली यह पहली भारतीय महिला है। ठीक है, पैरा पैरालंपिक्स गेम गेम्स में लगातार दो स्वर्ण पदक। इससे पहले टोक्यो 2020 में पैरालंपिक गेम्स का आयोजन हुआ था, जिसमें अवनी लेखरा जी ने गोल्ड मेडल जीता, और अभी 2024 में आपके पेरिस में हो रहे पैरालंपिक गेम्स में इन्होंने फिर से गोल्ड मेडल जीता और लगातार दो बार गोल्ड मेडल जीतने वाली यह पहली भारतीय महिला है। और भाला फेंक खिलाड़ी देवन देवेंद्र झाझरिया के बाद दो स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय पैरालंपिक है। अगर ओवरऑल बात किया जाए, मेल फीमेल दोनों कैटेगरी को मर्ज करके बात करें तो भाला फेंक खिलाड़ी देवेंद्र झाझरिया के बाद दो स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय पैरालंपिक है। और फीमेल कैटेगरी में, महिला वर्ग में लगातार दो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है अवनी लेखरा जी। अभी तो हम सितंबर के करंट अफेयर की बात कर रहे हैं, सॉरी अगस्त के करंट अफेयर की बात कर रहे हैं। अगर अभी करंट के अपडेट की बात करूं, जिसे हम नेक्स्ट सितंबर मंथ के करंट अफेयर में कवर करेंगे 1 से 15 सितंबर में, तो अभी इसका करंट अपडेट है कि दो गोल्ड मेडल हम जीत चुके हैं इस पेरिस पैरालंपिक गेम्स में। नितेश कुमार जिन्होंने बैडमिंटन में गोल्ड मेडल जीता है, इसे हम सितंबर मंथ के करंट अफेयर में कवर करेंगे। लेकिन सुन करके रख लीजिएगा कि अभी तक जो है आज आपका दो सितंबर जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज इस 2 सितंबर 2024 तक की स्थिति में दो गोल्ड मेडल पैरालंपिक्स गेम्स में हम हम जीत चुके हैं। एक निशानीबाजी में अवनी लेखरा जी और दूसरा नितेश कुमार, जिन्होंने बैडमिंटन में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, विकलांग एथलीटों के लिए सत्रहवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक 27 अगस्त से 8 सितंबर 2024 तक पेरिस में इसका आयोजन हो रहा है। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम NICDP कार्यक्रम के तहत 12 नवीन परियोजनाओं को मिली मंजूरी। भारत सरकार ने देश के औद्योगिक बुनियादी ढांचों को विकसित करने के लिए राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम शुरू किया है। इस मंजूरी के साथ राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत विकसित किए जाने वाले परियोजनाओं की कुल संख्या चौवालीस हो गई है। अभी 12 नई परियोजनाओं को मंजूरी मिली है और इन 12 नई परियोजनाओं के शामिल होने के साथ कुल संख्या हो चुकी है चौवालीस। ठीक है, अगर हम बात करें तो देखिए, मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत 12 औद्योगिक शहरों को मंजूरी दी है। 10 राज्यों को यह कवर करेगा। लगभग 28,602 करोड़ रुपए का अनुमानित निवेश होगा। छह प्रमुख गलियारों की रणनीति के रूप में योजनाबद्ध की जाएगी। उत्तराखंड के खुरपिया, पंजाब के राजपुरा पटियाला, महाराष्ट्र के दीघी, केरल का पलक्कड़, उत्तर प्रदेश का आगरा और प्रयागराज, बिहार का गया, तेलंगाना का जहीराबाद, ओराव, ओरावाकल और आंध्र प्रदेश में कोपर्थी, राजस्थान का जोधपुर और पाली, ये 12 औद्योगिक शहरों को मंजूरी मिली है। ठीक है, ये जो आपका राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम है, इसके तहत दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा, जिसे 2007 में स्वीकृति मिली थी, देश में विकसित होने वाला पहला औद्योगिक गलियारा है। इसे जापान की सहायता से विकसित किया गया है। ये पहले नंबर का था। कौन सा? दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा 2007 में स्वीकृत। वर्तमान में इसकी संख्या बढ़कर के कितनी हो गई है? चौवालीस। ये 12 नई परियोजनाओं को शामिल करने के बाद। ठीक, नेक्स्ट देखिए, आईएनएस अरिघात, आईएनएस अरिघात ये क्या है? भारतीय नौसेना ने 29 अगस्त 2024 को अपनी दूसरी परमाणु ऊर्जा संचलित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी एसएसबीएन आईएनएस अरिघात का औपचारिक आईएनएस अरिघात को औपचारिक रूप से शामिल किया। भारतीय नौसेना ने इसे शामिल किया है। इसका नाम क्या है? अरिघात। अगर आप हिंदी में पढ़े होंगे तो हिंदी में अरि, अरि का मतलब क्या होता है? अरि का मतलब होता है शत्रु। अरि का मतलब क्या होता है? शत्रु। घात का मतलब उसके ऊपर आक्रमण करना, आघात करना। तो आईएनएस अरिघात जो कि दूसरी, ठीक है, सेकंड नंबर का है, दूसरी परमाणु ऊर्जा संचलित बैलिस्टिक मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है। यह आईएनएस अरिघात अरिहंत श्रेणी की दूसरी पनडुब्बी है। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ था, बात हो रहा है, अरिघात क्या है, दूसरी परमाणु ऊर्जा संचालित बैलिस्टिक मिसाइल है। पहले नंबर का नाम है आपका अरिहंत, तो अरिहंत श्रेणी का यह, यह दूसरी पनडुब्बी है। इसे विशाखापट्टनम में जहाज निर्माण केंद्र पर परमाणु पनडुब्बियों का निर्माण करने, करने के लिए advanced technology vessels ATV project के तहत बनाया जा रहा है। नियोजित पाँच अरिहंत श्रेणी की परमाणु ऊर्जा संचालित पनडुब्बियों में दूसरे पोत को शामिल करने से भारत के न्यूक्लियर, न्यूक्लियर ट्राइड, न्यूक्लियर ट्राइड यानी कि परमाणु त्रय क्षमता में वृद्धि होने की उम्मीद है। अब ये न्यूक्लियर ट्राइड क्या होता है, यानी कि जो आईएनएस अरिघात है, यह आईएनएस अरिघात हवा में, समुद्र में और जमीन में, जमीन से परमाणु हथियार से हमला करने की क्षमता रखता है। पनडुब्बी का मतलब क्या होता है, समुद्र के पानी के भीतर ये पनडुब्बी चल देगा। और ये जो पनडुब्बी है ये आसमान में भी हमला कर सकता है परमाणु हथियार का, इसके साथ साथ जमीन पर भी हमला कर सकता है और समुद्र में पानी के अंदर भी हमला करने में सक्षम है। तो आईएनएस अरिघात, इसका नाम याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री जनधन योजना के 10 वर्ष पूरे हुए। प्रधानमंत्री जनधन योजना, देखिए जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है ना, ये हमेशा हाईलाइटेड रहता है और आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बना रहेगा। एक तो यह प्रधानमंत्री जनधन योजना की घोषणा कब हुई, इसका शुभारंभ कब हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ऐसी योजना है जिसने हमारे देश में जो है एक नई वित्तीय क्रांति लाई। बहुत से लोग जो कि बिना बैंक अकाउंट के अपना जीवन व्यापन कर रहे थे, तो उन लोगों को जीरो, जीरो अकाउंट बैलेंस, क्या होता है कि किसी भी आपके कमर्शियल बैंक में बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए एक मिनिमम, मिनिमम अमाउंट जो है उसमें डिपॉजिट करना होता है। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग की फैसिलिटी लाई गई है। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना जिसकी घोषणा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 15 अगस्त 2014 को लाल किले से इस योजना की घोषणा की गई थी और 28 अगस्त 2014 को इसका शुभारंभ किया गया। ठीक है, 28 अगस्त 2014 को इसका शुभारंभ हुआ। अभी क्या चल रहा है 2024, यानी कि 28 अगस्त 2024 को इसके 10 साल पूरे हुए और 10 साल पूरे होने पे जो आंकड़ा आया है वो आंकड़ा, वो डाटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस 10 साल में इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत कुल खाता धारकों की संख्या तिरपन दशमलव एक तीन करोड़ हो, हो चुकी है। ठीक है, जब ये योजना शुरू हुआ था 28 अगस्त 2014 को और जब 10 साल पूरे हुए 28 अगस्त 2024 को, तो इन 10 सालों में प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत तिरपन दशमलव एक तीन करोड़ जो है इसमें कुल खाता धारक मौजूद है, जिसमें से छप्पन दशम, सॉरी, पचपन दशमलव छह प्रतिशत, fifty, fifty five point six percent, यानी कि twenty nine point करोड़, उनतीस दशमलव पांच छह करोड़ खाता धारक महिला है। टोटल ओवरऑल खाता धारक कितने हैं? तिरपन दशमलव एक तीन करोड़, जिसमें से उनतीस दशमलव पांच छह करोड़ खाता धारक महिलाएं हैं। छियासठ दशमलव छह प्रतिशत यानी कि पैंतीस दशमलव तीन सात करोड़ जनधन खाते ग्रामीण या अर्ध शहरी क्षेत्रों के हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत अभी प्रधानमंत्री जनधन खातों में कुल जमा राशि दो लाख इकतीस हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए है। कब तक? अभी ये 28 अगस्त 2024 तक की स्थिति में। और अगर हम ऑन एन एवरेज की बात करें तो प्रति खाता औसत जमा चार हजार तीन सौ बावन रुपए है। ये डाटा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, स्पेशली छात्रावास अधीक्षक के जो एग्जाम में अपेयर होने वाले हैं वो लोग, ठीक है। इस प्रधानमंत्री जनधन योजना से शायद क्वेश्चन पूछा जाए, क्योंकि 10 साल पूरे हुए हैं और यह एक इंपॉर्टेंट योजना है। छत्तीस दशमलव एक चार करोड़ रुपए डेबिट कार्ड वितरित किए किए गए हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के खाता धारकों को रुपए डेबिट कार्ड दिया जाता है। और प्रधानमंत्री जनधन योजना का नारा क्या है? मेरा खाता भाग्य विधाता। इतने सारे फैक्ट आपको याद होने चाहिए प्रधानमंत्री जनधन योजना से रिलेटेड। नेक्स्ट देखिए, लद्दाख के पांच नए जिले। लद्दाख जो कि क्षेत्रफल के आधार पर हमारे देश का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है, इस लद्दाख में पांच नए जिले बनाए जाने की घोषणा की गई है। पांच नए जिले कौन कौन से हैं? एक है आपका द्रास, दूसरा है आपका नुब्रा, तीसरा है शाम, चौथा है जांस्कर और पांचवा है आपका चांगथांग। एक बार नाम याद रख लीजिएगा कि लद्दाख के पांच नए जिले कौन कौन से हैं। नेक्स्ट देखिए, national international sorry international cricket council ICC के चेयरमैन बनाए गए हैं कौन? जय शाह। जय शाह जिन्हें 27 अगस्त को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का आईसीसी के यह चेयरमैन चुने गए हैं, वो निर्विरोध चेयरमैन चुने गए हैं, यानी कि इनके ऑपोजिट में किन्हें जो है कोई भी नहीं था, तो निर्विरोध तौर पर ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन बने हैं। वो मौजूदा चेयरमैन यानी कि जय शाह जो है मौजूदा चेयरमैन ग्रेग बार्कले की जगह लेंगे। जय शाह 1 दिसंबर 2024 को चेयरमैन का पद संभालेंगे। अभी यानी कि घोषणा हुआ है कि अगले चेयरमैन आईसीसी के अगले चेयरमैन कौन है? जय शाह। लेकिन 1 दिसंबर 2024 को वह चेयरमैन का पदभार ग्रहण करेंगे। जय शाह फिलहाल भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के सचिव है, ठीक है। बीसीसीआई को अब सचिव पद की नई पोस्टिंग करनी होगी, जिसके लिए रोहन जेटली जो कि आपके अरुण जेटली जी के पुत्र है, ठीक, वर्तमान में यह दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है, ये बीसीसीआई के अगले सचिव बनेंगे, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है, ठीक है। अब वो तो समय बताएगा कि दिसंबर के महीने में जब जय शाह आपके इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के आपके अध्यक्ष या चेयरमैन बनेंगे, उसके बाद बीसीसीआई का सचिव किसे बनाया जाएगा। अगर हम बात करें इंटरनेशनल क्रिकेट परिषद या आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद क्रिकेट की विश्व नियामक संस्था है। इसकी स्थापना वर्ष 1909 में इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन के रूप में की गई थी। वर्ष 1965 में इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सम्मेलन कर दिया गया। आपका 1989 उन्नीस सौ नवासी को इसका नाम बदलकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कर दिया गया। इसके अंतर्गत कुल 108 सदस्य देश है। इसका वर्तमान में मुख्यालय है आपका दुबई, संयुक्त संयुक्त अरब अमीरात में का जो दुबई है, ये इसका वर्तमान में मुख्यालय है। इसका पहले मुख्यालय था आपका इंग्लैंड इंग्लैंड का लंदन, जिसका 2005 तक इसका मुख्यालय था। 2005 में इसका मुख्यालय परिवर्तित करके बना दिया गया आपका दुबई दुबई जो कि मौजूद है संयुक्त अरब अमीरात में, ठीक है। तो कितने सदस्य देश है, इसका मुख्यालय कहाँ है, कम से कम इतना याद रख लेना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट। रीयूजेबल यानी कि पुनः उपयोग में लाया जाने वाला रॉकेट, जिसका नाम क्या है, रूमी, ठीक है, रूमी। रूमी जो कि रूमी भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड आपका रॉकेट है। इसकी लॉन्चिंग की गई चेन्नई के थिरुविंधई से, जहां पे एक मोबाइल लॉन्चर, मोबाइल लॉन्चर का मतलब जैसे कि आप यहां पे इमेज में देख रहे होंगे, एक यहां पर ट्रक है, ट्रक के पीछे सिस्टम लगा हुआ है रॉकेट को लॉन्च करने का। जनरली आप रॉकेट को लॉन्च, रॉकेट जो है जो लॉन्चिंग पैड होते हैं, लॉन्चिंग पैड से आपका रॉकेट लॉन्च किया जाता है, लेकिन यहां पर यूज हो रहा है मोबाइल लॉन्चर। मोबाइल लॉन्चर यानी कि मूवेबल। ये जो आपका लॉन्चिंग पैड है ये गाड़ी की सहायता से एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाया ले जाया जा सकता है, इसलिए इसे मोबाइल लॉन्चर कहा जा रहा है। ये जो भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट रूमी है, इसे स्पेस जोन इंडिया तमिलनाडु के द्वारा बनाया गया है। यह निजी क्षेत्र की यानी कि प्राइवेट सेक्टर की एरो टेक्नोलॉजी कंपनी है। इस रॉकेट के इंजन में, में तरल ऑक्सीडाइजर और ठोस ईंधन का उपयोग किया गया है। इसकी body carbon fibre air frame से बनाई गई है। इस रॉकेट के साथ तीन क्यूब उपग्रह, 50 पीको उपग्रह भेजा जाएगा। इन सभी को 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया जाएगा। देखिए ये ये है आपका ट्रक। इस ट्रक में यानी कि इसे कहा जा रहा है मोबाइल लॉन्चर यूनिट। रीयूजेबल का मतलब जनरली क्या होता है कि जो रॉकेट जो उपग्रह को लेकर के जाते हैं उस उपग्रह को आपके कक्षा में स्थापित करने के बाद उनका दोबारा उपयोग नहीं होता। ये भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट है, यानी कि उपग्रह को उनकी कक्षा में कक्षा में स्थापित करने के बाद इस रॉकेट को पुनः उपयोग किया जा सकता है। इसका नाम क्या है? रूमी। ठीक, नेक्स्ट देखिए, एकीकृत विज्ञान धारा योजना। अच्छा, यहां थोड़ा सा शायद इमेज दूसरा लग गया है, ये इमेज को इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम का इमेज है जो कि यहां लग गया है, और यहां पे नाम भी शायद थोड़ा सा चेंज हो गया है, एक मिनट।
इसको थोड़ा सा करेक्ट कीजिएगा ना, यहाँ पर ये जो योजना लिखा हुआ है डिटेलिंग सही है, यहाँ पर नाम में थोड़ी सी गड़बड़ी हुई है, इसको करेक्ट यहाँ पर करना। इसका यहाँ पर आप लिखेंगे एकीकृत, ठीक है, इसको मैं आपको इंग्लिश में ही लिख देता हूं, unified, unified pension scheme, pension scheme, ठीक है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम। ये थोड़ा सा यहाँ पे शायद लिखने में गड़बड़ी हो गया, आगे पीछे हो गया है। देखिए ये जो आपका यूपीएस है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम, यानी कि एकीकृत पेंशन प्रणाली, जिसे 24 अगस्त 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई बैठक में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अपने कर्मचारियों के लिए एकीकृत पेंशन प्रणाली यूपीएस को मंजूरी दे, दे दी है। नई मौजू-, नई योजना मौजूदा नेशनल पेंशन प्र-, जो आपका स्कीम था, राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली की जगह लेगा। भारत सरकार के मुताबिक एकीकृत पेंशन स्कीम 1 अप्रैल दो हजार चौ-, दो हजार पच्चीस, अ, से यह लागू होगा। देखिए काफी समय से जो है, जो गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करने वाले जो एम्प्लॉय थे, वो नेशनल पेंशन स्कीम के स्थान पर ओल्ड पेंशन स्कीम, अ, को लागू करने की बात कह रहे थे। तो सरकार ने जो है अब राष्ट्रीय जो नेशनल पेंशन स्कीम था, आपका राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली, उसके स्थान पर अब लाया है एकीकृत पेंशन प्रणाली यूपीएस, जिसको कहा जा रहा है यूनिफाइड पेंशन स्कीम। अब ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम, एकीकृत पेंशन प्रणाली क्या है, इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये काफी चर्चा में भी रहा। इसके तहत एक व्यक्ति जिसने केंद्र सरकार के लिए कम से कम 10 साल तक, 10 वर्षों तक काम किया है, वह इस पेंशन के लिए पात्र होगा। तो देखिए पहला चीज तो ये कि कम से कम 10 साल तक सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय होना जरूरी है। न्यूनतम सुनिश्चित पेंशन दस हजार रुपये प्रति माह दिया जाएगा, ठीक है। कम से कम इस आपके पेंशन स्कीम के तहत न्यूनतम मिनिमम दस हजार रुपये प्रति माह तो मिलेगा ही। कम से कम 25 साल की सेवा वाले केंद्र सरकार के कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद, यानी कि सेवानिवृत्ति होते से पहले पिछले 12 महीनों में प्राप्त होने वाले प्राप्त औसत मूल वेतन का 50% सुनिश्चित पेंशन मिलेगा। यानी कि आपके पिछले 12 महीने में उसको जो मंथली पेमेंट मिलता था, मंथली सैलरी मिलती थी, तो औसत मूल वेतन का 50% उसको सुनिश्चित पेंशन के रूप में मिलेगा। कब? जब वह कम से कम 25 साल तक वह कार्य किया हो। पेंशन कर्मचारी के रोजगार अवधि के अनुपात में कुल पेंशन राशि तय होगी। कर्मचारी की मृत्यु के ठीक कर्मचारी की मृत्यु से ठीक पहले परिवार के सदस्यों को उसकी पेंशन का 60 प्रतिशत मिलेगा। मुद्रा स्फीति सूचकांक का लाभ, इसका मतलब अगर महँगाई बढ़ेगी तो एक निश्चित अनुपात में पेंशन की राशि भी बढ़ाई जाएगी। तो इसमें जो पात्रता है ना, उस पात्रता को एक बार रीड कर लीजिएगा और ये कब से लागू होगा, नेक्स्ट ईयर एक अप्रैल 2025 से। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री ने यूक्रेन में भीष्म क्यूब की सौगात दी। अब ये भीष्म क्यूब है क्या, इसको ध्यान समझना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 23 अगस्त को यूक्रेन सरकार को इन्होंने चार भीष्म सहयोग, हित और मैत्री के लिए भारत स्वास्थ्य की एक पहल है भीष्म, ठीक है, सहयोग, हित और मैत्री के लिए भारत स्वास्थ्य पहल भीष्म क्यूब कहा जाता है इसे। इसकी सौगात दी किसे? यूक्रेन देश, यूक्रेन सरकार को उन्होंने चार भीष्म प्रदान किया। अब यूक्रेन, देखिए यूक्रेन की बात हो रही है तो यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? वो है आपके वोलोदिमीर जेलेंस्की। आप सभी को पता पता होगा कि रशिया और यूक्रेन के मध्य युद्ध चल रहा है। तो इस युद्ध के बीच में भारत के प्रधानमंत्री, जो कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूक्रेन की यात्रा की है। तो यूक्रेन के राष्ट्रपति श्री वोलोदिमीर जेलेंस्की ने मान, मानवीय सहायता के लिए प्रधानमंत्री का धन्यवाद किया। ये जो भीष्म क्यूब है, भीष्म क्यूब से घायलों को शीघ्र उपचार में काफी मदद मिलेगी और इसके साथ ही अनमोल जीवन बचाने में काफी योगदान होगा। देखिए, आरोग्य मैत्री हेल्थ क्यूब को भारत हेल्थ इनिशिएटिव फॉर सहयोग हित मैत्री, जिसे कहा जाता है भीष्म योजना, ठीक है, सहयोग हित एंड मैत्री भीष्म योजना के तहत इसे विकसित किया गया है। ये भीष्म क्यूब है क्या? इमरजेंसी या प्राकृतिक आपदा में भीष्म अस्पताल को विमान या हेलीकॉप्टर से उतारकर आठ मिनट में इलाज मुहैया कराया जाएगा। जनरली क्या होता है कि सही टाइम पे अगर चिकित्सकीय सुविधा अवेलेबल नहीं होगी, यानी कि मेडिकल फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होगी, तो जान माल की हानि हो सकती है। तो अगर कहीं पर वॉर वॉर का कंडीशन है या कहीं पर आपका प्राकृतिक आपदा आ गया, बाढ़ आ गया है, भूकंप आ गया है, भूस्खलन आ गया है, तो उस स्थान पर सही टाइम पर अगर चिकित्सकीय सुविधा प्रोवाइड नहीं होगी तो वहाँ पर जान माल की हानि हो सकती है। तो ये जो आपका भीष्म क्यूब है, भीष्म क्यूब को हेलीकॉप्टर, ठीक है, विमान या हेलीकॉप्टर के तहत इसे पैराशूट के सहारे छोड़ा जाता है और ये पैराशूट के सहारे लैंड होते से कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है, टेंट, और जिसके अंदर आपका सारी मेडिकल फैसिलिटी होती है। यह एक वाटरप्रूफ भीष्म अस्पताल सोलर एनर्जी और बैटरी से चलता है। इसमें एक्सरे मशीन, ब्लड ब्लड की जांच, ऑपरेशन थिएटर और वेंटिलेटर की सुविधा मौजूद है। भीष्म में गोली लगने गो, गोली लगने, जलन, सिर, रीढ़ की हड्डी में चोट, फ्रैक्चर समेत कई मेडिकल सुविधा मिलती है, ठीक है। तो भीष्म क्या है इसके बारे में थोड़ा सा याद रखना, इसका संबंध मेडिकल सेक्टर से है। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 22 अगस्त को 33 लोगों को राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार सम्मानित किया। ये राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार क्या है? केंद्र सरकार ने पद्म पुरस्कार की तर्ज पर, पद्म पुरस्कार की अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार के द्वारा नागरिकों को जो आपके सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं तो उसमें पद्म पुरस्कार आते हैं। अगर हम बात करें सर्वोच्च नागरिक सम्मान की तो वो होता है भारत रत्न। भारत रत्न के बाद आते हैं आपके पद्म पुरस्कार, यानी कि पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। ये नागरिकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो पद्म पुरस्कार की तर्ज पर देश में विज्ञान अवार्ड शुरू करते हुए जनवरी में, जनवरी में नेशनल साइंस अवार्ड की शुरुआत की गई। इसमें विजेताओं को एक पदक और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। इसमें कोई भी नगद राशि प्रदान नहीं की जाती, इतना याद रखना, ठीक है। कोई भी कैश प्राइज या नगद राशि प्रदान नहीं की जाती। इसमें एक पदक, एक पदक मिलता है यानी कि मेडल और प्रशस्ति पत्र यानी कि सर्टिफिकेट मिलता है। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार में चार तरह के पुरस्कार को दिए जाते हैं, जैसे कि विज्ञान रत्न पुरस्कार जो कि सबसे बड़ा होता है, विज्ञान रत्न पुरस्कार, उसके बाद विज्ञान श्री, फिर विज्ञान टीम पुरस्कार और विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। देखिए जो सबसे बड़ा पुरस्कार है विज्ञान रत्न पुरस्कार, ये प्रदान किया गया है आपको बायोकेमिस्ट गोविंद, गोविंदा राजन पद्मनाभन को, ठीक है। जो, जो आपके बायोकेमिस्ट है गोविंदा राजन पद्मनाभन को साइंस के क्षेत्र में योगदान के लिए विज्ञान रत्न अवार्ड मिला। वहीं इसरो की चंद्रयान टीम को विज्ञान टीम अवार्ड से नवाजा गया। विज्ञान रत्न साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में उपलब्धियों और योगदान को मान्यता देने के लिए दिया गया। वहीं विज्ञान श्री विशिष्ट योगदान, विशिष्ट योगदान की मान्यता देने के लिए दिया गया। ये पुरस्कार सेरेमनी में 18 युवा वैज्ञानिकों को विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान अवार्ड दिया गया। इसके अलावा 13 विजेताओं को विज्ञान, विज्ञान श्री अवार्ड मिले। इसमें ना आपको याद रखना है, एक ये गोविंदा राजन पद्मनाभन का नाम और दूसरा जो विज्ञान टीम श्रेणी का जो अवार्ड है ये किसे मिला, ये मिला चंद्रयान टीम को। ये दो याद रखना है। और इसमें डाटा याद रखना कि विज्ञान युवा शांति भट, स्वरूप भटनागर अवार्ड 18 लोगों को मिला है, 18 युवा वैज्ञानिकों को, और विज्ञान श्री मिला है तेरह, तेरह लोगों को विज्ञान श्री मिला है। बाकी नाम आपको याद रखना है गोविंदा राजन पद्मनाभन और चंद्रयान टीम इसरो की, ठीक। नेक्स्ट देखिए, डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दूसरी बार एम पॉक्स को P H E I C घोषित किया। अब ये P H E I C ये होता क्या है आगे आपको पता चलेगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O world health organisation के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस एडनोम घेब्रेयसस ने डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो और अन्य अफ्रीकी देशों में एमपॉक्स, जिसे मंकी पॉक्स के नाम से भी जाना जाता है, के मामले में चिंताजनक बढ़ोतरी के बाद एमपॉक्स बीमारी को अंतर्राष्ट्रीय चिंता सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल, ठीक है, P H E I C घोषित किया है। प्रश्न पूछा जाएगा कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किस बीमारी को अंतर्राष्ट्रीय चिंता सार्वजनिक स्वास्थ्य आपात या शॉर्ट में देगा P H E I C घोषित किया गया है, तो वो है एमपॉक्स, ठीक है। यह दूसरी बार है जब एमपॉक्स को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यह P H E I C यानी कि public health emergency for international concern घोषित किया गया है। इससे पहले जुलाई 2022 में इसे P H E I C घोषित किया गया था। नवंबर 2022 में कुछ देशों की आपत्ति के बाद डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मंकी पॉक्स बीमारी का नाम बदल करके एमपॉक्स कर दिया गया, ठीक है। मंकी का मतलब बंदर होता है, कुछ देशों ने आपत्ति जताई, ठीक है, मंकी नाम को लेकर के, तो इस मंकी पॉक्स का नाम बदल करके क्या रख दिया गया, एमपॉक्स रख दिया गया। कुछ इस प्रकार के सिम्टम्स होते हैं, हाथ में जो है कुछ दाने दाने निकल जाते हैं आपके एमपॉक्स में। कुल मिलाकर के तेरह देशों में एमपॉक्स के मामले दर्ज किए गए हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है टी ट्वेंटी, ठीक है, इंटरनेशनल टी ट्वेंटी के एक ओवर में सबसे ज्यादा रन। अभी हाल ही में आपके समोआ, समोआ के प्लेयर यानी कि समोआ, समोआ के प्लेयर डेरियर विसर ने एक ओवर में उनचालीस रन बनाए, ठीक है, एक ओवर में उनचालीस रन। इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में एक ओवर में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा है। इससे पहले ये रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो एक ओवर में अब तक केवल 36 रन ही बनाए गए, ठीक है, केवल अब तक जो है एक ओवर में 36 रन बनाए गए। लास्ट जो आपके 2024 में नेपाल के दीपेंद्र सिंह एरी ने एक ओवर में 36 रन बनाए थे, लेकिन अब एक ओवर में उनचालीस रन के, का एक नया रिकॉर्ड बन गया है। एक ओवर में आपके 6 गेंद होते हैं, 6 गेंद में प्लेयर ने 6 सिक्स मारे, 6 गेंद पे 6 सिक्स मारे, यानी कि टोटल कितना हुआ 36, और 3 आपके नो बॉल थे, नो बॉल के 3 रन, तो टोटल हो गया आपका 39। तो ये रिकॉर्ड आपके सोमावा के डेवियर विसर का है। हमारे इंडिया के युवराज सिंह ने भी 6 गेंद पे 6 सिक्स मारे थे, ठीक है, इंग्लैंड के स्टुअर्ट ब्रॉड के विरुद्ध डरबन में खेला गया था ये मैच। तो ये भी याद रखना कि एपिया में जो आपका मैच खेला गया जिसमें बॉलर थे आपके, बॉलर का नाम याद नहीं रखेंगे तो भी चलेगा, कम से कम प्लेयर का नाम याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव। जम्मू कश्मीर में आपका जो आर्टिकल 370 हटने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर जो है इनकी विधानसभा होनी चाहिए, तो विधानसभा के लिए अब यहाँ पर चुनाव हो रहे हैं।
इस आपके जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर में विधानसभा, तीन फेज में यहाँ पे विधानसभा चुनाव होंगे, ठीक है? प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण। पहला चीज तो याद रखना कि जम्मू कश्मीर विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? नब्बे। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट, हमारे छत्तीसगढ़ में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? छत्तीसगढ़ में भी विधानसभा सीटों की संख्या है आपकी नब्बे। तो हमारे छत्तीसगढ़ के समान ही जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? नब्बे। वहां पर तीन चरण में आपके चुनाव होंगे। पहले चरण में 24 सीटों के लिए, दूसरे चरण में 26 सीटों के लिए, तीसरे चरण में 40 सीटों के लिए। ये नोटिफिकेशन, नॉमिनेशन ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें आपको याद रखना है वोटिंग किस तारीख को हो रहा है। पहले पहले चरण की वोटिंग होगी 18 सितंबर को, दूसरे चरण की वोटिंग होगी 25 सितंबर को और तीसरे चरण की वोटिंग होगी 1 अक्टूबर को और आपका मतगणना यानी कि रिजल्ट आएगा आपका 4 अक्टूबर 2024 को। तीन चरणों में चुनाव हो रहे हैं, कितने सीटों के लिए चुनाव हो रहा है, ये सारे फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है E O S zero eight satellite का सफल launching. Indian Space Research Organisation ISRO ने देश के सबसे छोटे rocket S S L V D three से, ठीक है, देश का सबसे छोटा रॉकेट का नाम क्या है? S S L V D three से अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 8, ई ओ एस का full form earth observation satellite 8 को सफल, आ, सफल लॉन्च किया। यह launching Sriharikota Satish Dhawan space centre से की गई। यह सैटेलाइट पृथ्वी के कक्षा के बाहर करीब 475 किलोमीटर ऊपर स्थापित होगा। ये जो E O S zero eight satellite का मकसद पर्यावरण और आपदा को लेकर सटीक जानकारी देना है। अंतरिक्ष में भेजे गए E O S zero, zero eight satellite में तीन पेलोड है। देखिए, मैं आपको जितना भी करंट अफेयर का फैक्ट बता रहा हूं ना, उसमें सारा फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता। जो चीजें रेड कलर में हाईलाइटेड है अभी इस स्क्रीन पे, केवल वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी एक्स्ट्रा जानकारी है जिसे आप सुन करके रखिए, लेकिन जो रेड कलर में हाईलाइटेड रहता है ना, उसको कम से कम पढ़ा कीजिए कि E O S zero eight satellite का उद्देश्य क्या है, पर्यावरण और आपदा को लेकर सटीक जानकारी देना। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा। सत्तरवां नेशनल फिल्म अवार्ड, इसमें से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट आपको बता रहा हूं, पढ़ना चाहते तो पूरा पढ़ सकते हैं। बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है कांतारा के ऋषभ शेट्टी को। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है आपके नित्या मेनन, जो कि तिरुचित्राम्बलम की एक्ट्रेस है, और कच्छ एक्सप्रेस की मानसी पारेख को। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है कांतारा। ठीक है, कांतारा मूवी जरूर देखिएगा, काफी अच्छी मूवी है, कम बजट में बनी एक ब्लॉकबस्टर मूवी थी। ठीक, तो आपके कांतारा मूवी के जो एक्टर थे ऋषभ शेट्टी, उन्हें बेस्ट एक्टर का और कांतारा को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला।
ठीक, बाकी उसी तरीके से आप बाकी को भी पढ़ लीजिएगा। Best supporting, best actress, best supporting actor, best feature film, इसमें आपको याद रखना है best Hindi film, best Hindi film का पुरस्कार मिला है आपके गुलमोहर को। ठीक, कम से कम इतना याद रखिए, बाकी उतना मेरे हिसाब से तो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये best actor, best actress, best film और बेस्ट हिंदी फिल्म, इतना कम से कम याद रखिए। ठीक, बाकी को एक बार आप नज़र में एक बार इसको आप इसको रीड कर सकते हैं कि कौन-कौन सा पुरुष की कैटेगरी का पुरस्कार किस किस को प्राप्त हुआ। नेक्स्ट, अब कुछ मिसलेनियस फैक्ट है, सिंगल वन लाइनर। देखिए, बिहार में स्थित शहर राजगीर में आठवें महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता 2024 की मेजबानी करेगा। प्रश्न पूछा जाएगा, आठवां महिला एशियाई चैंपियन चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता का, का आयोजन कहां पर हो रहा है? तो बिहार के राजगीर में। नेक्स्ट देखिए, वरिष्ठ भारतीय पुलिस अधिकारी आईपीएस बी श्रीनिवासन को विशिष्ट आतंकवाद विरोधी बल, जिसे आपका राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के नाम से जाना जाता है, एनएसजी, एनएसजी के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो एनएसजी के नए महानिदेशक कौन है? बी श्रीनिवासन। ठीक है, वैसे ही कुछ अन्य नियुक्तियां भी है, जैसे कि सीआईएसएफ, सीआईएसएफ केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, इसके प्रमुख नियुक्त किए गए हैं राजविंदर सिंह भट्टी, और बीएसएफ सीमा सुरक्षा बल, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसके प्रमुख नियुक्त किए गए हैं Daljit Singh Chaudhary. Next, hockey India की आठवीं पुरुष एशिया चैंपियनशिप 2024 के लिए हरमनप्रीत सिंह के नेतृत्व में चीन के हुलुन बुइर शहर में 8 से 17 सितंबर 2024 तक आयोजित होने वाली चैंपियनशिप में शामिल हो रहे हैं। यानी कि आपके आठवीं पुरुष एशिया चैंपियनशिप 2024, इसका आयोजन कहां पर हो रहा है? इसका आयोजन हो रहा है चीन में, चीन के बुलु, बुलुन बुइर शहर में। जबकि महिला एशिया चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन कहां पर हो रहा है? हमारे भारत के बिहार के राजगीर में। ठीक, Indian National Management Service Engineers के अधिकारी सतीश कुमार को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया गया है। अब यहां पर ध्यान देना, रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष कौन है? सतीश कुमार। ठीक है, ये अध्यक्ष और सीईओ बनाया गया है। यह रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बनने वाले पहले दलित है। ठीक है, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बनने वाले पहले दलित है। प्रश्न पूछा जाएगा कि रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष कौन है? सतीश कुमार। पंजाब के रोपड़ के पांच वर्षीय तेग बहादुर सिंह ने अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो, जिसकी ऊंचाई पांच हजार आठ सौ पंचानवे मीटर है, पर चढ़ने का रिकॉर्ड बनाया। तेजविंदर सिंह माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले एशिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति या बालक बन चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 21 से 23 अगस्त 2024 तक पोलैंड और यूक्रेन की दो देशों की यात्रा पर थे। जनवरी 2022 में यूक्रेन के साथ राजनयिक संबंध स्थापित होने के बाद प्रधानमंत्री मोदी की यूक्रेन यात्रा किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली यात्रा है। यानी कि यूक्रेन देश के साथ जब हमारे राजनयिक संबंध स्थापित हुए आपके उन्नीस को, तब से लेकर के अब तक किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री ने यूक्रेन की यात्रा नहीं की थी। यूक्रेन की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री है आपके नरेंद्र मोदी जी। ठीक है, नेक्स्ट, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने 23 अगस्त 2024 को ई पत्रिका सपनों की उड़ान का उद्घाटन संस्करण जारी किया। उद्घाटन सपनों की उड़ान ई पत्रिका का विषय अंतरिक्ष पर था। ठीक है, 23 अगस्त अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय आपके अंतरिक्ष दिवस, तो इसलिए इस पत्रिका का विषय था आपका अंतरिक्ष। 23 अगस्त को ISRO chief doctor S Somanathan, इनका नाम याद रखना, कई बार कई बार सेम यानी कि इसरो के चीफ से डायरेक्ट क्वेश्चन उठाता है कि वर्तमान में इसरो के प्रमुख कौन है, तो वह अभी वर्तमान में है डॉक्टर एस सोमनाथन ने नेशनल स्पेस डे के मौके पर चंद्रयान फोर, अभी चंद्रयान थ्री मिशन भेजा गया था, चंद्रमा फोर, चंद्रयान फोर की लॉन्चिंग का ऐलान किया। चंद्रयान फोर की डिजाइन फाइनल हो चुका है, जिसे 2027 में लॉन्च किया जाएगा। 23 अगस्त 2024 को केंद्रीय संचार मंत्रालय मंत्रालय के तहत डाक विभाग ने देश के छात्रों छठवीं, सातवीं, आठवीं और नौवीं कक्षा के छात्रों के बीच टिकटों में अनुसंधान एवं छात्रवृत्ति को बढ़ाने के, बढ़ावा देने के लिए दीनदयाल स्पर्श योजना शुरू किया है। दीनदयाल स्पर्श योजना का संबंध किससे है? डाक विभाग से है। डाक विभाग ने देश के छात्रों के बीच टिकटों में अनुसंधान और छात्रवृत्ति को बढ़ावा देने के लिए इस योजना को शुरू किया है, दीनदयाल स्पर्श योजना। 22 अगस्त 2024 को स्विट्जरलैंड में लुसाने डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने 89.49 नवासी दशमलव चार नौ मीटर जेवेलियन थ्रो किया और यह दूसरे स्थान पर रहे, जबकि ग्रेंड जबकि ग्रेनेडा के एंडरसन पीटर्स नब्बे दशमलव छह एक मीटर थ्रो किया और यह पहले नंबर पर रहे। देखिए यहाँ पर बात हो रही है लुसाने डायमंड लीग जो कि स्विट्जरलैंड में आयोजित हो रहा है। इससे पहले जो पेरिस ओलंपिक आयोजित हुआ था 2024 का, जिसमें आ, आपका सिल्वर मेडल जीता था नीरज चोपड़ा ने, ठीक है, गोल्ड मेडल जीते थे अरशद नदीम पाकिस्तान के, और जो ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ब्रॉन्ज मेडल इन्हीं आपके एंडरसन पीटर्स ने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता था। और जो थर्ड पोजीशन पर थे एंडरसन पीटर्स आपके पेरिस ओलंपिक में, वो इस लुसाने डायमंड लीग में लीग में जो है आपके फर्स्ट नंबर पर रहे और गोल्ड मेडल इन्होंने जीता। ठीक, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के एमेरिट्स प्रोफेसर वैज्ञानिक प्रोफेसर धीरज मोहन बनर्जी को राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार 2023 के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार सम्मानित किया गया। ठीक है, ये कौन है? देखिए, राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार, यानी कि एक भूवैज्ञानिक है प्रोफेसर धीरज मोहन बनर्जी, जिन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नाम बस एक बार याद रखिएगा। भारत के 700 मेगावाट के दूसरे स्वदेशी न्यूक्लियर रिएक्टर की पूरी क्षमता से ऑपरेशन शुरू हो गया है। यह रिएक्टर गुजरात में स्थित है। इसका नाम है काकरापारा परमाणु ऊर्जा स्टेशन। यह अपनी तरह का पहला स्वदेशी 700 megawatt pressurised heavy water reactor design है। देखिए, यहाँ पर जो दूसरा वर्ड यूज हो रहा है ना, दूसरे स्वदेशी न्यूक्लियर रिएक्टर का पूरी क्षमता, भारत का पहला स्वदेशी न्यूक्लियर रिएक्टर भी आपका काकरापारा परमाणु ऊर्जा स्टेशन ही है। इसका दूसरा यूनिट शुरू हुआ है इसी काकरापारा परमाणु ऊर्जा स्टेशन में 700 मेगावाट क्षमता का। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने प्रवर्तन निदेशालय ईडी, आजकल काफी ईडी और इनकम टैक्स का रेट पड़ता है, तो वही है आपका ईडी, एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट। ईडी के निर्देशक के रूप में राहुल नवीन की नियुक्ति को मंजूरी दी गई है। तो ये था आपका 15 से 31 अगस्त 2024 तक के इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स। ठीक है, थोड़ा सा अभी एक दो वीडियो एडजस्ट कीजिएगा जिसमें मैं आपको कुछ इसी प्रकार से पढ़ाऊंगा। स्क्रीन जिसके सामने मैं अपेयर नहीं होऊंगा, यहाँ पर मैं कुछ मार्किंग करूंगा। स्पेशली जो रेड कलर में हाईलाइटेड है वो इंपॉर्टेंट है, उसे पढ़ा कीजिएगा। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।